मैडम कह रही है कि अब वामपंतियों को थोड़ा अमबद्धी होना होगा अमबद्धी होना पड़ेगा अमाम सोशल गूप को रेप्रेजेंटेशन और लीडर्शिप में उनका इंबॉल होना ये बहुत जादा जरूरी है इस पर हम लोग थोड़ा इन चीज़ों में थोड़ा टाइम लगाते हैं सोचने में नहीं इसको फिर लागू करने में भी लेकिन शुरुआत तो हो गई है तो हम लोग भी ये कहते हैं कहीं आकाश बड़ा होगा सूरज छोटा होगा वहीं कहीं सूरज बड़ा होगा लेकिन ये जो दो दिशाएं हैं हमारे देश में परिवर्तन क्यांदोनल की अगर ये एक दूसरे के करीब नहीं आएंगी तो दोनों की छती होगी तो कहेंगे देश के गरीबों पर जिसका बहुत बड़ा हिस्सा दलितों का है आदिवासियों का है पिष्टों का है अल्प संखितों का है महिलाओं का है उन पर जो हमले है चौत अर्फा बहुत ज्यादा बढ़ गया है दोस्तों रतनलाल बोल रहा हूँ, आज मैं नई दिल्ली के हरकिशन सिंग सुरजीत भबन में हूँ, वहां देश के कई संगटनों द्वारा एक दिवसिये, राष्ट्रिये संगोष्टी का आयोजन किया गया है, और इसका विशय है, जो दलितों खिलाफ लगातार जो हिंसा बढ़ रहे हैं देश में, और कई तरह के हिंसा, इसलिए फीजिकल नहीं, मानसिक हिंसा भी, इन तमाम मुद्दों को लेकर देश के कई भागों से तकरीबन हजारों की संख्या में लोग इकठा हूँ, कई संगटन इतमें शामिल है, मैं भी आया हूँ, और सुभासरी जी म सवाल कि आखिर इसका पूरा जो कन्वेंशन है, यह किसी पार्टी का ओल, मतलब कई तरह के संगटनों का एक समागम है, जी बताएं जरा क्या हूआ है, यह जो इसको आयोजन, इसका आयोजन करने वाले पांच संगटन है, इसमें दो खेतमजदूर यूनियन है, दो लेफ पार्टी के साथ काम करने वाले दलित संगटन है, अतीन खेतमजदूर यूनियन है, तो पांच है सब मिला करके, तो मतलब लेफ्ट के साथ करने वाले काम, दलित अधिकार के सवाल पर, यह पांच संगटन है, और हम लोगों ने पिछले दो तीन महीने में यह यूजना बन है आदिवासियों का है पिष्टों का है अल्प संखितों का है महिलाओं का है उन पर जो हमले है चो तरफा बहुत ज्यादा बढ़ गया है और एक तरह से दलितों को चिन्हित किया जा रहा है और उनके अधिकार उनकी नौकरिया उनकी शिक्षा उनका सम्मान उनकी मतलब आत् रखना चूर करने की एक सोची समझी साज़िश हमारे देश में लागू की जा रही है तो ऐसी हालत में ये तै किया गया कि इस सवाल पर एक बड़ा सम्मेलन किया गया है और खास्तोर से जो उत्तर भारत के लोग हैं जहां पर ये समस्याएं सबसे ज्यादा गंभीर है और जह अगर वो दलित मुद्दों पर अंदोलित हैं तो उनको सबको मौका दिया जाए और एक प्रस्ताव तैयार किया गया उसको वो लोग और भी अच्छा बनाएंगे कुछ मांगे हैं लेकिन इसके बाद हम ये चाहते हैं कि ये जो लोग एकठा आये हैं तो इस मंच को हम परार रखें और भी ज्यादा विश्तरित करें और एक प्रोग्राम ऑफ एक्शन यहां पर तैय हो और हम लोग जिलों में जा करके अपने स्टेट्स में जा करके राजियों में जा करके इसी तरह के तमाम संगटनों के प्रठा करके जो भी यहां पर प्रोग्राम तैय होता तब उसका कुछ impact पड़ेगा और फिर हम लोग सोच सकते हैं कि दिल्ली में हम क्या कर सकते हैं एक सवाल पिछले कुछ दिनों में एक नया slogan देखने को मिला है जो बहतर जैभी मलाद सलाम और मैं बेटकर साब को बढ़ता हूँ कई बात डांगे साब को लेकर उनके बहुत तीके सवाल रहें लेकिन वामपन से उनकी उस तरह से लड़ाई नहीं है काल मांस और बुद्धा का जो उनका पूरा लेक्चर है मैंने पढ़ा है उसको चाहते हैं कि बामपन थी और बाम बने तो और बाम बने तो कास्ट के सवाल को लेकर तमाम यह सब सवाल को लेकर उनके जीवन काल में ही बहुत सारे अंतर विडोत थे और बहुत अग्रेसिवली हो बोलते थे अभी आपका एक नारा चला है जैभीम लाल सलाम इसो कैसे देखा जाए क्या लेफ्ट पार्टीज के पूरे पुरे पुलेटिकल फिलासफी में कोई चेंज़ आ रहा है उसका इंपक्ट और अर्गनाइशन पे एलेक्शन पैटर्न पे लीडर्शिप पड़ेगा मुझे लगता है कि जो हमारे तमाम डॉक्यूमेंट्स में बातें दर्ज हैं हमारे प्रिस्तावों में दर्ज हैं उनको अब ज्यादा गंबीरता से देखा जा रहा और लिया जा रहा है क्योंकि अगर हम उतर भारत को देखें तो एक जमाना था मतलब आजादी के पहले आजादी के तुरंद बात जब बहुत बड़े आंदोलन जिसमें दलित भागीदार थे वो लाल जंडे के नित्रत में चले और वो छुआ छूट के खिलाव थे और जमीन के सवाल पर थे और उसके बाद जैसे कि कुछ लैन्ड रिफॉर्म हुआ कुछ पिछड़ी जात के लोगों को जमीन मिल गई वगारा तो ये आंदोलन मंद पड़ गया और ये बात बिलकुल सही है कि खास तोर से उत्तर भारत में अगर लेफ्ट सामाजिक सवालों पर यानि जो दलितों के प्रिश्ट है माइनॉर्टिस के हैं माहिलाओं के हैं तो आप जब तक इनको क्लास पॉलिटिक्स के साथ नहीं जोड़ेंगे और उनको क्लास पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं समझेंगे क्लास है क्या चीज़ वर्ग क्या है जो शोशिद वर्ग है हमारे देश में आप उसको मज़ूर कही है आप उसको किसान कही है लेकिन अगर उसका विशलेशन आप करेंगे तो उसमें बहुत बड़ा हिस्सा दलितों का है बहुत बड़ा हिस्सा कुछ इलाकों में ट्राइबल्स का है और बहुत बड़ा हिस्सा महिलाओं का भी है तो इस समासे भी हमको ये विशलेशन करने की ज़रूरत है और कास्ट और क्लास्ट का जो आपस में अच्छा शब्द है ये जो इनकी इंटर लिंकिंग है इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो इसी लिए रोईत वेमूला भी उन्होंने भी लिखा बहुत सुंदर लिखा ठीक है उनके बढ़ा होगा, सुरच छोटा होगा, जहीं कहीं सूरच बढ़ा होगा लेकिन ये जो दो दिशाएं हैं हमारे देश में परिवर्तन के अंदूलन की अगर ये एक दूसरे के करीम नहीं आएंगी तो दोनों की छती होगी तो ये हम लोगों का पहला और सबसे प्रात्मिक काम होना चाहिए कि हम कुछ भी करें लेकिन इन दो दिशाओं को साथ लाएं यह डॉक्टर अंबेटकर की जिंदगी में भी इसकी संभावना थी अंबेटकर नवा देखती है अगसा जब जब वो साथ आए और बड़ी हरताले हुई टेक्स्टाइल के मजदूरों की और बहुत क 落़ दो लोग जानते हैं एक किस रहुंग करीब किसानों की उन्होंने 1्मार्च में पार्टिस्पेट किया श्यामरा पोलो लेकर जो कम्सार्डिस्ट मादमिल क्योंनेता बने खोध के खिलाफ एक संवन्ती पसा के खिलाफ दो इन सारी चीजों में लेफ्ट के लोग और वाट सत्यग्रा उस में भी आर भी मोरे जैसे लोग थे तो उस परंपरा को फिर से जिन दा कंडे की जरुवत है और दोनों तुरफ के लोगों को उस परंपरा से सीखने और समझने की जरुवत है एक किताब आई है अभी एक दलित वामपंती की बायग्रफी है, अटो बायग्रफी है, मैडम ने मुझे दी है, अभी मैंने पढ़ा नहीं है, लेकिन उसा कुछ पोर्शन पढ़के मैं मैडम का इंट्रिव्यू करूगा, वहराल एक सवाल और, आप पॉलित वीरो की मिंबर ह एक इसवी सदी है, और कही बार यह लगता है कि जो प्राइमरी कॉंट्रिक्शन है, वह कास्ट को लेकर भी, मजदूरू की भी जातियां होती है, उनकी छेतर धर्म सब होते हैं, क्या पॉलित वीरो में, या वामपंत एज हो, लार्ज, सीपियम को छोड़ दीजे, नहीं चलेगा कि हम आपकी तरफ से बोल रहे हैं, हाँ, आपके बिहाब पे हम बोल रहे हैं, यह प्रोक्सी अपना सिले, हाँ, और यह जरूरी है, तमाम सोशल गूप को रेप्रेसेंटेशन और लीडर्शिप में उनका इंबाल होना, यह बहुत जादा जरूरी है, इस पर हम लोग थोड़ा इन चीजों में थोड़ा टाइम लगाते हैं, थोड़ा आगे, सोचने में नहीं, इसको फिर लागू करने में भी, लेकिन शुरुआत तो हो गई है, जहाँ शुरुआत हो जाती तो फिर होने लगा है, चलिए, यह कहना सिर्फ यह था मेरा कि अगर इतने 70-75 सालों में या वामपंत के तक्रीबन 100 साल के इतिहास में, अगर हम दलित आइडिलोक्स वामपंत के मार्क्सिस्ट आइडिलोक्स प्रेडूस करने में असफल रहे हैं, लेनिस्ट प्रेडूस करने में असफल रहे हैं, तो यह चिंतन हमें जरूर करना पड़ा है कि हमने क पढ़ाय क्यों नहीं बनाए सवाल बनता है लेकिन अच्छी बात है मैडम कह रही है कि अब वामपंतियों को थोड़ा अमबेटकर वादी होना होगा अमबेटकर वादी ओना पड़ेगा जो कि अमबेटकर के जमाने में भी ये पूरी धारा उस तरीके से चल रही थी कुछ इ उठाये थे एलेक्शन को 1952 के एलेक्शन में भी उठाये थे बहराल चलिए यह चिंतर मनन हो रहा है मैडम हमारे साथ है और शुब कामना सुब कामना है आप देखते रहे हैं अमबेटकर नामा पूरा वीडियो देखिए और जितने साती है नाशनल दस्तक और कौन को ने ग नाशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते है तो ने शनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट लर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं ने शनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें.